Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के forex market analysis में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर हम वन बाय वन सभी पेयर्स को चेक करेंगे और आने वाले हफ्ते में कौन सी न्यूज़ है और कौन सी करेंसी स्ट्रेंथ में चल रही है जो आपको माइंड में रखनी है। सबसे पहले हम चलते हैं forex कैलेंडर सेक्शन में, जहां पर आप मेरी वेबसाइट पर जाएं forex salary connect dot com और यहां पर हम देखेंगे कि आने वाले हफ्ते में कौन सी मेजर न्यूज़ है जो आपको माइंड में रखनी है जब भी आप नया ट्रेड लें। अगर आप देखेंगे तो नेक्स्ट वीक, ये हमारा नेक्स्ट वीक का कैलेंडर है, तो यहाँ पर मोस्टली यूरो कैड के ऊपर जीडीपी के नंबर हैं जो कि क्वार्टरली नंबर आते हैं कि उस कंट्री की ग्रोथ कैसी हो रही है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, मैटर करती है। अगर आप देखेंगे यूरो के ऊपर जीडीपी के नंबर हैं जो मैटर करेंगे। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कैड के ऊपर भी जीडीपी के नंबर है, तो ये मेन दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेंगे। इसके अलावा यूरो के ऊपर सीपीआई इन्फ्लेशन, ये भी काफ़ी मैटर करेगा। यूरो ऑलरेडी इंटरेस्ट रेट को डिक्लाइन कर रहा है, अब ये नंबर किस तरीके से आते हैं और कैसे अब उनकी स्ट्रेटेजी रहेगी, क्या इंटरेस्ट रेट को कट करना है या फिर हाई करना है, वो इन नंबर्स पे काफी डिपेंड करता है। इसके अलावा मेन न्यूज अगर आप रहेगी यूएसडी से रिलेटेड, वो पीसी प्राइस इंडेक्स है जो काफी मैटर करता है, जो फ्राइडे रहेगा। तो ये न्यूज है जो मेन आपको माइंड में रखनी है जब भी आप अपने ट्रेड को ओपन रखें या कोई नया ट्रेड लें। अब देखते हैं कौन सी करेंसी यहाँ पर स्ट्रेंथ में चल रही है। करेंसी स्ट्रेंथ में देखें गाइस, इस टाइम सबसे ज्यादा क्या चल रहा है, यूएसडी सबसे ज्यादा वीकनेस चल रही है। वीकनेस यूएसडी में वीकनेस है क्योंकि ऑलरेडी यूएसडी के ऊपर प्रेशर बना हुआ है। इंटरेस्ट रेट का डिसीजन अब कट करना है और वो करेंगे तो और भी ज्यादा वो डाउन जा सकता है, और ये ऑलरेडी पहले से ही स्पेकुलेशन स्टार्ट हो चुकी है और इसी वजह से आप देखें यूएसडी पूरी तरीके से वीक चल रहा है। बाकी करेंसी सभी स्ट्रेंथ में चल रही हैं या फिर साइडवेज। सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ अगर आप देखें एनजीडी या फिर जीबीपी में, उसके अलावा बाकी सभी करेंसी फिर साइडवेज या कुछ खास स्ट्रेंथ नहीं है। तो दो तीन पेयर ही अगर आप देखेंगे यूएसडी, एनजीडी या जीबीपी, ये तीन पेयर हैं जो आप देखेंगे इनबैलेंस है। बाकी पेयर अगर आप देखेंगे थोड़ा साइडवेज चल रहे हैं। इवन गोल्ड भी ऑल टाइम हाई चल रहा है, पर स्टिल अभी यहाँ पर स्ट्रगल कर रहा है। अभी कुछ स्पेकुलेशन है क्या वो अब यहाँ से रिवर्सल करेगा, स्टिल अप जाएगा, डिपेंड करता है यूएसडी किस तरीके से यहाँ पर परफॉर्म करता है। अब चलते हैं हम अपने market analysis में।
गाइज, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो फंडिंग प्रोवाइड करती है ट्रेडर्स के लिए जिनके पास फंड नहीं होते हैं। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं, आप इनका बूट कैंप प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं जो कि लो कॉस्ट से आता है और यहाँ पर थ्री स्टेप में आप इसमें क्वालिफाई कर सकते हैं और फंडिंग ले सकते हैं। या फिर आपके पास मनी नहीं है, स्किल है, पर टू स्टेप प्रोग्राम आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। स्टेक थर्टी नाइन डॉलर से स्टार्ट होता है और आप जैसे अपने लेवल को बढ़ाना चाहते हैं, जैसे एक वन स्टेप प्रोग्राम लेना चाहते हैं हाइपर ग्रोथ, तो आप इस प्रोग्राम को ले सकते हैं।
तो अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा।
market analysis में देखिएगा सबसे पहला पेयर हमारा गोल्ड। गोल्ड में आपको लास्ट वीक मैंने आपको बताया था कि मार्केट में हम इस लेवल पे थे फ्राइडे, कुछ भी पुल बैक मिले आप बाय कीजिएगा और टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं टू फाइव थ्री थ्री के आसपास। एग्जैक्टली आप देखें मार्केट यहाँ पर पुल बैक किया, साइडवेज रही और फिर ऊपर की तरफ गए हैं। एग्जैक्टली आप देखें, फिर उसके बाद दोबारा पुल बैक, इवन स्टिल अप गए हैं जो हमने सपोर्ट बताई थी। मैंने बताया था अगर हम ये लेवल ब्रेक करें तभी हम डाउन जाएंगे, नहीं तो आप स्टिल देखें मार्केट अभी स्टिल अप के लिए ही चल रही है। अब नेक्स्ट वीक गोल्ड में आप क्या देख सकते हैं तो ऑल टाइम हाई हमारा स्टिल अप चल रहा है, रेसिस्टेंस से हम यहाँ पर दोबारा डाउन नीचे की तरफ आ चुके हैं और मार्केट यहाँ से दोबारा रिएक्ट कर रही है। कहां पर है अगेन हम रेसिस्टेंस लेवल पे। पहले तो हमें यहाँ पर ऑब्जर्व करना है मार्केट किस तरीके से बिहेव करती है, क्या मार्केट यहाँ पर साइडवेज रहे या ऊपर की तरफ जाए, तो स्टिल इस लेवल तक आप टारगेट देख सकते हैं। ये लेवल ब्रेक हो तभी हम ऊपर की तरफ कंटिन्यू जाएंगे। यहाँ पर स्टिल हम वेट करेंगे क्या विक बनती है या एकदम से डाउन की मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल कुछ मेजर न्यूज नहीं है, फिर भी देखते हैं यूएसडी किस तरीके से परफॉर्म करता है। अगर यूएसडी में वीकनेस रहती है स्टिल आप ऊपर की तरफ ही रैली देख सकते हैं, या मार्केट यहाँ से रिएक्ट करती है इस लेवल से तो मैक्सिमम टारगेट अभी मैं टू फोर सेवन वन देखना चाहूंगा। पर ओवरऑल मेरा प्रयास रहेगा कि अभी हम गोल्ड में अप के लिए ही जाएंगे, पर इस लेवल को जस्ट आप ऑब्जर्व कीजिए। सेकंड पेयर हमारा गाइस यूरो यूएसडी, यहाँ पर भी आप देखें तो मैंने आपको बताया था मार्केट यहाँ पर स्टिल अप के लिए चल रही है। अगर कुछ पुल बैक मिलता है स्टिल हम अप के लिए ही जाएंगे। ट्रेंड आपका स्टिल अप के लिए चल रहा है और मार्केट अभी यूएसडी वीकनेस में है, तो आप देखें मार्केट स्टिल अप के लिए चल रही है और जो रेसिस्टेंस है उस लेवल तक हम अप्रोच कर रहे हैं। नेक्स्ट वीक यूरो यूएसडी में आप देखें तो मार्केट प्रीवियस लेवल को ब्रेक कर चुकी है, हायर हाई हम बनाते हुए चल रहे हैं। स्टिल अगर कुछ पुल बैक मिलता है प्रीवियस लेवल पर या इवन डीप पुल बैक आता है, इन लेवल से आप बाय की ही अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं और टारगेट वन पॉइंट वन थर्टीन के आसपास यहाँ पर देख सकते हैं। मार्केट स्टिल यहां से भी अप जा सकती है। ये लेवल ब्रेक हो तभी हम डाउन के लिए मूवमेंट देखेंगे। नेक्स्ट पेयर जीबीपीएसडी, जीबीपी में स्ट्रेंथ मिल रही है बाकी पेयर के अगेंस्ट में, तो यूएसडी ऑलरेडी वीक है, तो यहाँ पर आप ओवर स्ट्रेंथ पुल अप देख रहे हैं। तो मार्केट में आप देखें यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि कुछ भी पुल बैक मिले आप स्टिल अप के लिए ही जाइएगा, पर ज़्यादा बड़े पुल बैक नहीं मिले, जो भी pull back still market up के लिए ही यहाँ पर चल रही है। नेक्स्ट वीक पाउंड में क्या देख सकते हैं तो हमारा प्रीवियस जो रेसिस्टेंस है उसको ब्रेक किया है, हमारी ऊपर की रेसिस्टेंस one point three two nine eight eight है। अगेन कुछ पुल बैक आता है आपका one thirty one seven two four या one thirty one two seven two, इन लेवल से आप स्टिल बाय की ही अपॉर्चुनिटी भी देख सकते हैं और इस लेवल पर हम ऑब्जर्व करेंगे। आपका ये लेवल ब्रेक होता है वन थर्टी एट फाइव फोर, तभी हम डाउन के लिए जाएंगे। नेक्स्ट पेयर ओजी, अगर आप देखेंगे ओजी में खास स्ट्रेंथ नहीं है, पर स्टिल यूएसडी की वीकनेस सभी पेयर्स में आ रही है। और यहाँ पर अगेन मैंने आपको बताया था कुछ भी पुल बैक मिलेगा इस यहाँ से स्टिल आप बाय के लिए देखिएगा, टारगेट sixty seven nine six zero exactly आप देखें मार्केट वहां पर ही गई है। नेक्स्ट वीक आप इसमें क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, मार्केट रेसिस्टेंस एरिया में कुछ, कुछ खास स्ट्रेंथ नहीं है, पर स्टिल कुछ भी पुल बैक मिले आप ऊपर की तरफ ही देखिए जब तक हमारी यूएसडी में वीकनेस है सिक्सटी एट सेवन जीरो टू तक का level, even deep pull back भी आता है तो स्टिल आप ऊपर की तरफ जाए। ये लेवल ब्रेक हो तभी हम डाउन की मूवमेंट देखेंगे।
xauusd देखें, एनजीडी सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ में यहाँ पर चल रहा है और यूएसडी की वीकनेस की वजह से तो इसमें सबसे ज़्यादा इम्बैलेंस आपको मिल रहा है। लास्ट वीक मैंने बताया था मार्केट यहाँ पर कुछ भी पुल बैक मिले, डाउन नीचे की तरफ आए, बाय के लिए देखिएगा टारगेट मैक्सिमम यहाँ तक, इवन मार्केट उससे भी ऊपर यहाँ पर गई है। तो उस बैलेंस का फायदा यहाँ पर एनजीडी को हो रहा है। यूएसडी की वीकनेस की वजह से भी कुछ भी पुल बैक मिले मार्केट में भी यहाँ से ही स्टिल अप जा सकती है, पुल बैक आ सकता है यहाँ पर 61747 या इवन डीप 61405। स्टिल मैं यहाँ पर एनजीडी में स्ट्रेंथ ही देखना चाहूँगा और बाय की अपॉर्चुनिटी ही देखना चाहूँगा, अनलेस ये लेवल ब्रेक हो तभी फिर हम डाउन नीचे की तरफ जाएंगे। यूएसडी की वीकनेस आप यहाँ पर भी देख रहे हैं, कैड में कुछ खास स्ट्रेंथ नहीं है, पर स्टिल आप देखें ये लेवल को हम यहाँ पर ब्रेक कर चुके हैं और डाउन कंटिन्यूसली हम नीचे की तरफ जा रहे हैं। यही मैंने आपको बताया था मार्केट में गाइज, अगर आप देखेंगे ये लेवल ब्रेक हो तो हम स्टिल डाउन के लिए जाएंगे, अनलेस जब तक हमारा ये रेड लाइन आप देखें ये ब्रेक नहीं होता तभी हम बाय के लिए जाएंगे। स्टिल मार्केट डाउन के लिए ही चल रही है। तो नेक्स्ट वीक यहाँ पर क्या देख सकते हैं, हमारा कंटिन्यूसली लोअर लो बन रहा है और हमारी जो नीचे की सपोर्ट है अगर आप देखेंगे हम यहाँ पर अप्रोच कर चुके हैं, प्रीवियस लेवल को हमने यहाँ पर ब्रेक किया है। तो अगर यहाँ से कुछ पुल बैक जाता है मैक्सिमम 135,929, जब तक हमारा ये लेवल ब्रेक ना हो तभी हम बाय के लिए जाएंगे, नहीं तो स्टिल आप यहां से शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी प्रीवियस हाई या इवन लोअर लो 134,182 यहां तक देख सकते हैं। यूएसडी जापानीज येन यहाँ पर मैंने बताया था गाइज ये मार्केट में हम इस ट्रेंड लाइन को है, अगर ये ब्रेक होगा रिटेस्ट के साथ आप डाउन के लिए जा सकते हैं, अनलेस नहीं तो आप ऊपर की तरफ जाइए। यहाँ पर देखिए मार्केट ने ब्रेक किया, रिटेस्ट किया और स्टिल आप डाउन के लिए देख रहे हैं, तो स्टिल हम पूरा नीचे नहीं गए हैं पर स्टिल मार्केट में आप डाउन की मूवमेंट्स यहाँ पर देख रहे हैं और आपको काफी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिली होगी। नेक्स्ट वीक यूएसडी जापानीज येन में आप क्या देख रहे हैं, तो चैनल के अंदर हम यहाँ पर डाउन चल रहे हैं, अगेन सपोर्ट लेवल पर है हम यहाँ पर, ये लेवल ब्रेक होता है या चैनल के अंदर ही आप अभी इसमें स्टोल स्टिल शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। जब तक मार्केट यहाँ पर या तो चैनल ब्रेक करे या सपोर्ट से ऊपर की तरफ जाए तभी हम बाय के लिए जाएंगे, नहीं तो आप स्टिल अभी लोअर लो मार्केट में यहाँ पर देखेंगे। नेक्स्ट पेयर जीबीपी जापानीज येन, यहाँ पर भी आप देखें गाइस मैंने आपको बोला था कि मार्केट में हम इस लेवल पे आ सकते हैं, इवन ट्रेंड लाइन भी ब्रेक करे तो स्टिल आप बाय के लिए ही जाइएगा, जब तक हमारा ये लेवल ब्रेक ना हो तभी हम डाउन के लिए जाएंगे। आप देखिए मार्केट डाउन गई, लेवल को होल्ड किया और कंटिन्यूसली हम अप के लिए गए हैं। नेक्स्ट वीक यहाँ पर आप क्या देख सकते हैं, स्टिल हमारी जो ट्रेंड लाइन है हम इसको मार्केट को होल्ड कर रहे हैं, ये लेवल खास कुछ ब्रेक नहीं हो रहा है, तो मार्केट में आप देखें स्क्वीज होते हम जा रहे हैं। जब कुछ खास इंपॉर्टेंट न्यूज आएगी हम यहाँ पर ब्रेकआउट देख सकते हैं। स्टिल अभी मार्केट यहाँ पर ही साइडवेज में रह सकती है, लेवल ब्रेक हो तभी हम ऊपर की तरफ जाएंगे या फिर ये ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ जाए तभी हम डाउन। तो अभी आप ब्रेकआउट का यहाँ पर वेट कीजिए, रिटेस्ट के साथ आप इसमें बाई ये सेल देख सकते हैं। लास्ट पेयर का हमारा यूएसडी स्विस फ्रैंक, यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि मार्केट में अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है हम डाउन के लिए कंटिन्यूस करेंगे, अनलेस ये लेवल ब्रेक करे तभी हम अप जाएंगे। आप देखें मार्केट ने ये लेवल ब्रेक किया, रिटेस्ट किया और कंटिन्यूसली डाउन के लिए यहाँ पर चल रहे हैं। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी यूएसडी स्विस फ्रैंक में भी आपको यहाँ पर मिली होगी। तो गाइस ये मेरे हफ्ते का market analysis, आप अपनी एनालिसिस कीजिए और उसी के बेस पे कोई ट्रेडिंग डिसीजन लीजिए। हमारा हमारा आने वाला मंडे 9 पीएम लाइव वेबिनार रहेगा जहां पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके कोई भी क्वेश्चन डाउट हो या और कोई पेयर्स को आप एनालाइज करना चाहते हैं या कोई भी ट्रेडिंग सेटअप या डाउट्स आप वहां पर पूछ सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहां से रजिस्टर कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और अभी के लिए धन्यवाद, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।